नमस्कार दोस्तों, हाल ही में ये पोस्ट इंटरनेट पर बहुत वायरल हो रही थी, जिसका रीज़न यह है कि जो पाँच शख्स हैं उनमें से चार शख्स बनिया कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। अमन गुप्ता, पीयूष बंसल, अनुपम मित्तल और रितेश अग्रवाल, ये चारों बनिया हैं। ऑल इंडिया में जो बनिया कम्युनिटी है उसका पॉपुलेशन सिर्फ दो परसेंट है, लेकिन इस कम्युनिटी ने फ्लिपकार्ट, स्नैपडील, मिंत्रा, इमामी, एयरटेल, वेदांता जैसी कंपनीज बनाई है। अब हमें से कई लोग बोलेंगे कि ठीक है, इनका बोलबाला इंडिया में ही है, बाहर कौन पूछता है, लेकिन ऐसा नहीं है। चाइनीज़, जूइस और बनिया ये तीनों मेजोरिटी कम्युनिटीज़ है जो बिजनेस में वर्ल्ड में टॉप थ्री पर है। ओके, तो आज हम देखते हैं कि बनिया में ऐसी कौन सी टॉप की पाँच क्वालिटी है जिसकी वजह से ये बनिया नहीं बनिया बन चुका है। पिछले कुछ महीनों से इंडिया की सबसे बड़ी कंपनी जैसे कि नेस्ले, आईटीसी, एचयूएल और टाटा, ये सभी सिर्फ एक कंपनी को एक्वायर करने की रेस में लगी हुई है। ये कंपनी इतनी सक्सेसफुल है कि इन्होंने खुद की एक नई मार्केट कैटेगरी इन्वेंट कर दी है और इस कैटेगरी में वह 90 परसेंट मार्केट शेयर को कैप्चर करके बैठे हुए हैं। नार मैगी की शान में और कई बड़े ब्रांड्स उसे कम्पीट नहीं कर पा रहे हैं। मार्केटिंग और ब्रांडिंग में तो ये मास्टर है और इन्होंने ऐसी टीवी एड बनाई है जिससे इनकी सेल्फ सेल सिर्फ एक साल में चार गुना बढ़ गई है। हम बात कर रहे हैं कैपिटल फूड्स के बारे में, जिनमें दो फेमस प्रोडक्ट के बारे में हर इंडियन ने सुना है। पहला है चिंग्स सीक्रेट और दूसरा है स्मिथ जोन्स। देसी चाइनीज़ के नाम से चिंग्स ने अपने खुद की फूड कैटेगरी इन्वेंट कर दी है और इसकी पॉपुलैरिटी तो हमें ज़्यादा लोग जानते हैं। ई टी के एम्स ने एक रिसर्च करी थी जिसकी कोडिंग इंडियन है, उन्हें चाइनीज़ फूड बहुत अच्छा लगता है और मुंबई में सिर्फ पिछले तीन सालों में दस हज़ार से ज़्यादा चाइनीज़ स्टॉल खुले थे। यह रिसर्च अजय गुप्ता जी ने पढ़ी और उनके दिमाग में कुछ आया और वह एक बहुत बड़ी बिजनेस अपॉर्चुनिटी है। लोगों को चाइनीज़ फूड में इंडियन का तड़का लगाकर जो खाना बनता है उससे खाने में बहुत से मज़ा आया और इसलिए स्नैक्स में उस वक्त चाइनीज़ फूड मोस्टली लड़कों में स्टॉल्स में बिकता था, क्योंकि बहुत ही अनहाइजेनिक कंडीशन में बनता था। यानी आपको पता है, पता ही होगा इसमें से क्या लोग डाल देते थे, इसलिए इसे घरों में अवेलेबल करवाना एक अच्छी बिजनेस अपॉर्चुनिटी हो सकती थी। चिंग सीक्रेट ब्रांड के अंडर स्टेट नूडल्स, सॉस और सूप जैसे प्रोडक्ट को इंडियंस के लिए लॉन्च किया गया। इसमें सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि मैगी ब्रांड, मैगी जैसे ब्रांड यहाँ पर लोकल टेस्ट को इग्नोर करते थे, वहीं पर चिंग्स सीक्रेट इस लोकल टेस्ट पर प्ले कर रहा था, यानी हर लोकल जगह के लिए एक लोकल फ्लेवर लॉन्च किया जाएगा। 2010 में आते आते चिंग्स चाइनीज़ ग्रोथ ने तो अच्छी दिख रही थी, लेकिन गुप्ता जी चाहते थे कि यह बहुत बड़ा ब्रांड बने। इसका एक रास्ता उन्होंने निकाला एडवर्टाइजिंग और एडवर्टाइजिंग एडवर्टाइजिंग तो हर ब्रांड करता है, लेकिन चिंग सीक्रेट ने जो एडवर्टाइजिंग करी वो माइंड ब्लोइंग थी। उन्होंने ऐसी एड बनाई जिसके सामने बड़ी बड़ी मूवीज़ भी फेल हो गए हैं। My name is Ranveer नाम से इस नाम से उन्होंने यह एड लॉन्च की, जिसमें यशराज फ़िल्म जैसे मे, मेगा प्रोडक्शन हाउसेज ने लॉन्च किया। इस एड की प्रोडक्शन वैल्यू इतनी हाई थी कि कई लोगों को यह कन्फ्यूज़न होगी कि रणवीर सिंह ने कौन सी मूवी है, जिसकी वजह से यह एड और वायरल हो गई। चिंग सीक्रेट के प्रेजेंट सिर्फ़ सात सत्तर हज़ार स्टोर्स में थी और इस एड के बाद यह तीन लाख स्टोर में पहुँच गई। इसके बाद उन्होंने दस में, दस रुपये में सूप का एक पैकेट भी लॉन्च किया। सूप को लॉन्च करने के बाद नार कंपनी इतनी, इतना डर गई थी कि उन्होंने बाय टू गेट वन का ऑफ़र लॉन्च कर दिया। इससे ठीक दो साल बाद चिंग्स ने एक बार फिर से रणवीर सिंह के साथ इस एड को शूट किया और इस पाँच मिनट के एड का बजट बनाकर आप हैरान रह जाएँगे। इस एड का बजट था पचहत्तर करोड़। इतना बजट तो कई मूवीज़ का भी नहीं होता है। सबसे पहले इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस एड को शूट किया था रोहित शेट्टी ने। इस स्टोरी में मेरी लर्निंग ये थी कि don't have the market create on own market. वैसे इस पर एक बुक लिखी जा चुकी है, ब्लू ओवन स्ट्रेटजी। अगर आप चाहते हैं इसे गूगल पे आप सुन सकते हैं। हमारी नेक्स्ट लर्निंग आती है ड्रीम बिग। मैं अगर आपसे पूछूँ वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट गोल्ड रिफाइनरी कौन है और किस कंट्री में, तो ज़्यादा लोग कहेंगे दुबई या फिर यूएसए ही होगा, जिससे ओनर रॉल्स रॉयस या मर्सिडीज में घूमते होंगे। लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि नॉर्मल इंडियन ज्वेलर का बेटा जो कि पुरानी टोयोटा में घूमता है, वह दुनिया की सबसे लार्जेस्ट गोल्ड रिफाइनरी को ओन करता है, तो हमें से ज़्यादा लोगों को इस पर विश्वास नहीं होगा। बट यह एक स्टोरी एकदम सच है। हम बात करें राजेश मेहता जी की, जिनकी कंपनी है राजेश एक्सपोर्ट्स के नाम से, जिसकी मार्केट वैल्यू दस हज़ार करोड़ रुपए है। एक नॉर्मल सा मिडिल क्लास लड़का जिसे माँ बाप ने करोड़ों रुपए नहीं मिले थे और न ही फर्राटेदार अंग्रेजी बोल सकता था, आगे चलकर वह इंडिया का सबसे बड़ा गोल्ड एक्सपोर्टर बनता है और स्विट्ज़रलैंड जैसे अमीर देशों में घुसकर वहाँ के वर्ल्ड लार्जेस्ट गोल्ड रिफाइनरी में से एक वेल कैबी को 400 मिलियन डॉलर्स में खरीद लेता है। धन्यवाद।